नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज के हमारे इस वीडियो के अंदर आज मैं दोस्तों आया हूं चोपटा के पास नातूसरी रोड पर Express कार बजार के अनदर में आया हूं दोस्तों और गाड़ी है हमारे पास में Toyota की Urban Cruiser और ये गाड़ी fully sell करने वाले है और इस गाड़ी की वीडियो इसी लिए बना रहे हैं दोस्तो ताकि आप लोगों को ये साब सुतरी गाड़ी मिल सके और इतने कम रेट में ये गाड़ी sell हो रही है जो वीडियो के last में आपको बताने वाला हूँ वीडियो अगर आपको अच्छे लगेगी है गाड़ी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा आगे शेयर करिए और कॉमेंट करके आप इस गाड़ी के बारे में जो भी राय रखते है वो जरूर बताए दोस्तो चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करिएगा और साथ में बैल आइकन जरूर दवाइएगा और गाड़ी की जो कंडिशन है वो आपको दिखाने वाला हूँ वीडियो के अंदर इस गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाएगे आपको इस गाड़ी का इंजन दिखाएगे इसकी गाड़ी की जो भी अभी की कंडिशन है वो आपके साथ में शेयर करेंगे दोस्तो बने र पर की ये गाड़ी टोयटा की अर्बन क्रूजर कार है दोस्तों जो आप अपने मुबाइल की स्क्रीन में इस गाड़ी को देख रहे हैं जो मार्केट में इस गाड़ी को मिनी फॉर्चुनर के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों मिनी फॉर्चुनर के नाम से इस गाड़ी को जाना जाता है यानि यह सस्ते बजट की गाड़ी है अगर आप का बजट फोर्चुनर गाड़ी का लेने का नहीं है तो आप इस गाड़ी में वो फील ले सकते है फोर्चुनर वाली तो आप इस गाड़ी को अगर खरीदेंगे तो फोर्चुनर वाली फील आपको यह गाड़ जरूर देगी दोस्तों और इसी के साथ में इस गाड़ी का नाम जोड़ा गया मिनी फॉर्टुनर और गाड़ी का जो ओरिजनल नाम है वो है टोईटा की अर्बन क्रूजर गाड़ी है दोस्तों यह 2021 मोडल गाड़ी है सफेद रंकी गाड़ी की जो सामने का जो फॉर्ट है वो आप देख रहे हैं गाड़ी की हैडलाइट के अंदर आपको प्रोजेक्टर नजर आएंगे देखिए दो प्रोजक्टर के साथ में आपको ये गाडी मिलने वाली है दोस्तो और जो गाडी की headlight की cleaning है वो आप देखरे हैं कितनी साप सुतरी है बहुत ही neat और clean इस गाडी की headlight है इसके साथ साथ में निचे गाडी के अंदर आपको fog lamp मिलते हैं भी प्रोजक्टर में मिलते हैं दोस्तो तो इस गाड़ी की जो लाइट है इसको देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कितनी जबरदस्त इस गाड़ी की लाइट है साथ में जो ग्रील है वो मिलती है दोस्तो बिलकुल उसी सेप के अंदर इस गाड़ी की ग्रील मिलेगी जो तो Fortuner की जो grill होती है उसी सेफ में आपको इस गाड़ी की जो MID grill है वो मिलने वाली है यह देखिए दोस्तो और यह बलैक कलर के अंदर आपको यह जो इसकी grill है वो दिखाई दे रही है यहां पर लोगो लगा है T Config का और साथ में आपको यहाँ नीचे नमबर प्लेट नजर आएगी इसके नीचे भी एक जाली लगी है जो एर के लिए होती है यहाँ से गाड़ी एर इंटेक करती है और इसके बाद में आपको दिखाना चाता हूँ दोस्तों गाड़ी की जो साइड प्रोफाइल है वो आप दे देख रहे हैं दोस्तों बिल्कुल नए टेर गाड़ी के अंदर डाले गए हैं टायर की जो कंडिशन है वो आप देख लीजिए बिल्कुल एकदम नए टेर हैं दोस्तों गाड़ी के अंदर पीछे वाला जो टायर है वो भी आप देखिए बिल्कुल अभी अभी नया टेर wonder का tear गाड़ी के अंदर लगाया गया है दोस्तो इसके बाद में आपको दिखाता हूँ मैं गाड़ी की जो side profile है उसमें कोई भी scratch नहीं है बिल्कुल same to same वही चीज है जो आप नई गाड़ी लेके आते हैं वैसी ही फिल आपको ये गाड़ी देने वाली है इसके साथ में यहां पर आपको एक roof rail भी गाड़ी के अंदर देखने को मिलती है दोस्तो ये देखिए और दोस्तो गाड़ी की जो back profile है वो आप देखिए पीछे से आपको कहीं ने कहीं ये गाड़ी जो मारुती सुझकी की ब्रेजा है उसकी याद दिलाती है जब हम इस गाड़ी को देखते हैं बिल्कुल same to same वही ची लगती है इसमें फरक इतना ही आता है दोस्तो ये गाड़ी Toyota की है यहां पर logo लगा है Toyota का और वो मारुती सुझकी की गाड़ी है यहां पर urban cruiser की जो batching है वो आपको देखने को मिलेगी दोस्तो साथ-साथ में गाड़ी का जो गाड़ी की condition कितनी अच्छी है बहुत ही आराम से रखी हुई गाड़ी है दोस्तो इस गाड़ी को कहीं रफ नहीं तोड़ा गया है बिल्कुल सापसूतरी गाड़ी है जैसी आपको दिख रही है वीडियो के अंदर वैसी ही गाड़ी आपको मिलने वाली है जब आप इस ग कार बजार के नाम से इनका नंबर है संदीब भाही का मैं डाल दूँगा आपको स्क्रीन पर चलता हुआ दिखाई दे रहा है दोस्तो इनके नंबर पर कोल कर लीजिएगा ज्यादा गाड़ी की डीटेल आपको मिलेगी अब आपको इस गाड़ी का जो कैबिन है वो मैं दि दिखाई नहीं देता गाड़ी के अंदर यहां पर पाउर के कंट्रोल है दोस्तो पाउर विंडो के कंट्रोल आपको मिल जाते यहां पर खिटकी खॉलने के लिए और इसके बाद में सबसे बड़ी चीज यह दोस्तो इस गाड़ी के अंदर पुस्स स्टार्ट स्टोब बटन दबाते ही गाडी स्टार्ट हो जाएगी और बटन दबाते ही गाडी आपकी बंद हो जाएगी ये सुवीदा आपको इस गाडी के अंदर मिल रही है दोस्तोो वाला हूँ वीडियो के अंदर बने रहे हैं आप यहाँ पर पूरे कंट्रोल आपको मिल जाते हैं AC के कंट्रोल और यहाँ पर Music System के कंट्रोल बने हैं दोस्तों साथ में आपको Airbag इस गारी के अंदर मिलने वाले हैं और गारी की जो condition है वो आप देख रहे हैं बोटल का होल्डर मिलने वाला है साथ में जो कंट्रोल है आपको यहां पर मिल जाते हैं दोस्तो मिरर का और इसके साथ साथ मैं गाड़ी की जो सीट है वह आप देख लीजिये कितनी साब सुत्री है इस गाड़ी के अंदर बहुत ही आपको साब, सुत्री, नीट और क्लीन ये गाड़ी मिलने वाली है, पिछे दोनों खिड़कियों के अंदर आपको स्पीकर मिलने वाले हैं, यहाँ पर कुछ आपको स्पेस मिल जाता है गाड़ी के अंदर, कुछ रखने के लिए यहाँ पर ने मेट भी गाड़ी के अंदर डाले आपको जब इस गाड़ी को आप खरीद दोगे तो बिल्कुल ने मेट आपको इस गाड़ी में मिलने वाले हैं और यह गाड़ी दोस्तों आटोमेटिक नहीं है यह गाड़ी मैनुवल फाइफ गेर इसमें स्पीड गेर आपको मिलने वाला है दोस्तों मैनुवल यह गाड़ी रहने दोस्तों गाड़ी की जो running है वो आपको बना देता हूं यह गाड़ी आज मत्र 50,000 km इस गाड़ी ने complete किये हैं दोस्तों देख रहे हैं आप अपनी mobile की screen पर इस गाड़ी ने पूरे 50,000 km आज complete किये हैं दोस्तों जब आप इस गाड़ी को लेने आऊगे तो 50,000 km चली वो आप देख लीजिए दोस्तों बिल्कुल नई कंडिशन के अंदर आपको इस गाड़ी का इंजन नजर आएगा कहीं पर भी आपको कुछ ऐसा दिखाई नहीं देता इस गाड़ी में एक्स्ट्रा बिल्कुल नई गाड़ी के साथ में जो चीज़े हमें मिलती है same to same वही चीज़े आपको इस गाड़ी में देखने को मिलती है इंजन की जो कंडिशन है वो आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों बिल्कुल शोरोम कंडिशन का इंजन है दोस्तों इस गाड़ी का कहीं पर भी चाप भी नहीं लगी ए इस गाड़ी के इंजन के एकदम जो नई गाड़ी में आपको फील मिलती है वही चीज आपको इस गाड़ी में मिलने वाली है दोस्तो किलोमेटर मैंने आपको बता दिये 50,000 किलोमेटर ये गाड़ी चली हुई है कंडिशन बहुत ही अच्छी है दोस्तो इस गाड़ी की अगर आप इस गाड़ी को लेना चाहते हैं तो ब्रेजा से कहीं ज़्यादा बैस्ट रहेगी दोस्तो ये गाड़ी ये माँ आपको बता देना चाहता हूं अगर आप इस गाड़ी को खरीते हैं तो आराम से इस आईए आप चलाते चलाते ठक जाएगे ये गाड़ी नहीं ठकेगी दोस्तों क्योंकि टोईटा का जो इंजन होता है वो लगबग 6-7 लाख किलो मिटर तक कोई भी दिक्कत इस गाड़ी के इंजन में नहीं आती दोस्तों ये आप जान लीजिए और दोस्तों इस गाड़ी की छूट आपको मिलेगी अगर आप हमारे चैनल का नाम लेकर यहां पर आते हैं प्रोईटा का जो इंजन होता है वो सबसे बैस्ट मना जाता है इसलिए आपको मैं रिकमेंट कर रहा हूँ इस गाड़ी को खरीदने के लिए बिल्कुल ओरिजिनल पैंट के साथ ओरिजिनल इ बैल आइकन जरूर देवाईएगा तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी ही किसी नई वीडियो में नई गाड़ी के साथ तब तक के लिए नमस्कार जै हिन जै भारत